हेलो बच्चों, आज हम गैफी और उसके दोस्तों की एक दिलचस्प कहानी देखेंगे और वाक्यों का सही क्रम पहचानना सीखेंगे। एक दिन गैफी घर पर बहुत बोर हो रही थी तो उसने सोचा कि आज वो अपने दोस्त क्रॉक के साथ एक मज़ेदार खेल खेलेगी। गैफी जैसे ही अपने घर से बाहर निकली, उसने अपने दोस्त क्रैबी को उसकी तरफ़ आते हुए देखा। अब गैफी और क्रैबी दोनों तालाब के पास क्रॉक से मिलने जा रहे हैं। तालाब के पास जाकर गैफी और क्रैबी ने देखा कि क्रॉक बहुत परेशान है और इसीलिए पानी के अंदर छुपा हुआ है। गैफी और क्रैबी भी उससे मिलने पानी के अंदर चले गए। क्रैबी के पूछने पर क्रॉक ने बताया कि रानी और क्रॉक कल कहीं घूमने जाने वाले हैं, पर रानी ने उसे ये नहीं बताया कि रानी उसे कहाँ मिलेगी। रानी ने उसे कुछ वाक्य दिए जिनके शब्द गलत क्रम में हैं और उसे उन शब्दों को सही क्रम में लगाकर एक वाक्य बनाना है। यदि क्रॉक सही वाक्य बना लेता है तो उसे पता चल जाएगा कि रानी उसे कहाँ मिलेगी। और अब क्रॉक को समझ नहीं आ रहा है कि वो क्या करे। गैफी और क्रैबी ने क्रॉक को चिंता ना करने के लिए कहा और साथ ही ये भी कहा कि वो दोनों इन वाक्यों को सही क्रम में लगाने में क्रॉक की मदद करेंगे। क्रॉक ने अपना पहला वाक्य गैफी और क्रैबी को दिखाया। पहला वाक्य है, से, चल, घर। क्या आप बता सकते हैं कि इस वाक्य का सही क्रम क्या होगा? बिल्कुल सही, इस वाक्य का सही क्रम है घर से चल। क्रॉक पहला वाक्य सही क्रम में पहचानने पर बहुत खुश हुआ। गैफी ने उसे दूसरा वाक्य दिखाने के लिए कहा। दूसरा वाक्य है, पर, चढ़, बस। गैफी ने कहा, दूसरा वाक्य है, पर, चढ़, बस। क्रैबी ने गैफी से कहा कि उसका वाक्य अभी भी गलत है। बच्चों, आपको क्या लगता है? आपने बिल्कुल सही सोचा। सही वाक्य है, बस, पर, चढ़। गैफी और क्रैबी ने क्रॉक को आखिरी वाक्य खुद से पहचानने को कहा। तीसरा वाक्य था, मिल, पर, नहर। क्रॉक ने झट से जवाब दिया, नहर पर मिल। गैफी और क्रैबी ने आखिरी वाक्य सही से पहचानने पर क्रॉक की बहुत प्रशंसा की। क्रॉक को अब पता चल गया था कि रानी उसे नहर पर मिलने वाली है। क्रॉक मुस्कुराया और वे खुशी-खुशी एक साथ खेलने लगे। बच्चों, अब आपकी बारी है इन वाक्यों को सही क्रम में लगाने की। अपने उत्तर अपने परिवार और दोस्तों के साथ साझा करें। बच्चों, इस वीडियो में हमने देखा है कि कैसे गलत क्रम में लगाए शब्दों को सही क्रम में लगाकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाए जा सकते हैं।